इस वक्त की सबसे दुख भरी ख़वर जो है हम लोग आपको बता रहे हैं और सुना रहे हैं कर रात पानिपत के सनोली रोड पर हनुमान सवरूप जो पानिपत में चल रहे हैं हनुमान सवरूप के एक टोली जा रहे थी और उसी टोली में कुछ राती ततों गुश गए और उन्होंने चाकूँ से वार करके अंतर राष्टे खिलारी उगरा खेडी के रहने वाले थे मनपृत उसकी हत्या कर दी अभी 2014 में वो नोकरी जोईन किये थे खेल कोटे से उनकी नोकरी थी और कबड़ी के इंटरनेशल स्तर के खिलारी थे रात का जो मामला था सनोली रोड पर ये लोग हुर्दंग मचाते जा रहे थे एक शक्स ने उसे रोकने की कोशिश की लेकिन उसके सुनी बढ़ती चले गई और चाकों से बार करके उसकी हत्या जो है कर दी गई दुखबरी खबर है वाईश्य पानिपत पर हम लोग आपको दिखा रहे हैं और इसके बाद कि आपको तस्वीरे दिखा दे सुबह इस समय उग्रा खेड़ी के तमाम उग्रा खेड़ी और बैन होने चाहिए परिजनों में परिवार वालों में भी गुसा भरा हुआ है लोगों में भी इस बात को लेकर रोश बना हुआ है कि इतना बड़ा हाथसा हो गया लेकिन परशाशन अभी तक जो है इस मामले में चुपी क्यों साधे हुए है देर रात का मामला है स्वनोली रोड पर ये जो है जगड़ा हुआ रिए सारा मामला सामने आया आपको वो समय जो डीजे चल ला था डीजे के सामने वो जो यूवक थे वो नाच रहे थे हाथों में हत्यार लिये नाच रहे थे उस समय के एक्स्क्लूसी जो है सीसीडी फोटेज दिखाते हैं उसम अनुवान सभाओं के आगे जो डीजे लगा कर चल रहे हैं उन पर परशासन क्यों नहीं लगा रहा तो आप वो सीसीडी फोटेज देखिए फिलाल इस मामले में पांच लोगों को आइडेंटिफाई किया गया है और उन लोगों की धर पकड़ जो है पानीपत पुलिस कर लेकिन अब भी तक एक भी शक्स इस मामले में गिरफतार नहीं क्या गया लोगों में इस बात को लेकर रोश बना हुआ है परिजनों का इस बारे में क्या कहना है और पुलिस क्या कहती है आपको सिधा वो बाची सुनवाते हैं रात ये जानकारी आई जी कि बच्चे को चाकु मार दिये हमारा बतीजा रेलवे में था टेटी और वो उग्रा खेडी मोड के आसपास चाकु मारे गए उसको फिर हम होस्पिटल लेके आए मैक्स प्लस फिर प्रेम में तो जहां उसने दम तोड़ दिये अग्या पता लगए किसमेंबोरा जानकारी यह पताल लगए जी अनुमान सरूप को लेकर जांके थी जिसमें कुछ उड़दंगी लड़के थे जिनोंने चाकु ले राते हुए लट ले राते हुए निकल रहे थे जेगे-जेगे तोड़ पूड़ कर रहे थे तो उसका व तो से उसके वार की और ओवर ब्लीडिंग की वज़े से वो नहीं बचाया जासे यह आज वो डीजे लगाकर चलना है इनके प्रतितन होना चाहिए हाँ आस्था और डीजे का और जो गाने वहां उसमें चल रहा था कि हत्यारों को लहराते हुए और इस तरह से तो वह बहुत चीजे आस्था अपनी जेगे है लेकिन सरारती तब तो जब यह काम करेंगे तो इन चीजों पर भी असर आएगा जो यह लड़का है यह रेल्वे में लगा हुए बच्चा और यह अपने घर पे जा रहा था रास्ते में कोई थोड़ा मोठा जगड़ा को इसको चोटवाने के लिए बढ़ गया भी छोड़ दो इनको तो उस बच्चे को चाकू लग से उसकी दर्दनाक मोत कर दी है और द खेल कुद वाला और बहुत ही अच्छा नेक बच्चा था अपनी कुद अपनी ताकत से जो है यह लड़का नोकरी पे लगा है और यह विचारा कल मालिक ने जैसे मर्जी समझो जो यह गुंड़े कट्टे हो गया है ऐसी सरार्त करें उन्हान के रूप में होगन है इतने ब परतिबंदोने चाहिए कि अजी जीज़ेगे चाहिए तो कामी नहीं है यह तो सिर्फ सिदा सिंपल काम है सिदे तरीके से जाओ अपना अपनाओ जो जिसका काम है राम का नाम लो नाम से उता सब कुछ यह दिन डीजे के साथ चकुई आगे आगे लेके चल रहे हैं और अभी तो फोर्स परशासन जो भी दिखाएगा जबी पता लगेगा वैसे तो दिखा रहे हैं वह पचान में आ रहे नहां आ रहे वह तो जब पता लेगा जिब सही जो है फोर्स अपना कानु तरकिये चुछ बात को छेड़ेगी और बताएगी जब हमारा पेटा परेगा सब का तो यहीं मतलब सबने उठाएंगे अभी अभी परशासन किसी ने बात ही नहीं कि अभी आके सब लोग वहां बांदर बार खड़े हैं आएंगा इसपी साब आओ या बड़े अफसर आओ आओ आके बात करो हमारे से पूछो और क्या कारवाई करी कौन पकड़ा हमारे को क प्रेटा बर जाएगा तो तुरूंता हम चले जाएंगे कि कल मनपरीत सनुप जैपाल को अग्यात वैक्तियों दुवारा चाकुमार के चाकुमारा गया जिसमें पुलिस ने 302 के तैट आफाया दर्ज करके और उपी को एडेंटिफाई कर रहे हैं और जल से जल आ रूपी सिलाकों के पीसे होना एक बाइने मारवेंज गुजर के नाम से बाइने मकदमा तर्ज हो है वह भी गरसे फरार है उसके लिए भी हमारी टेम में लगी जगडा किस वाथ लगा अभी वह चीजे प्रोपर पता नहीं चल पा रही है उनकी इंवेस्टिगेट हम कर रहे हैं किस तंगड़ियां हैं उन से भी हम से फूटेज ले रहे हैं जगडा वुरत किस बात पे जगडा हुआ है यह अभी कोई पता नहीं लगाए किस बात की जगडा बाकिया मकारवाई इसमें करते हैं फिलाल शव का जो है पोस्टमार्टम सीविल हस्पताल में चल रहा है और अगली तस्वीरों में आपको दिखाने की कोशिश करेंगी कि सारे मामले में पुलिस और प्रशासन का क्या कहना है सच सिर्फ हम दिखाते हैं